हेलो दोस्तों, मैं पूजा, मेरे चैनल Pooja Home kitchen में आप सभी का बहुत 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 स्वागत है। आज मैं फिर एक दिवाली की नई रेसिपी लेके आई हूँ, जो है ड्राई फ्रूट रोस्टेड नमकीन, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है, साथ में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हम ढेर सारा ड्राई फ्रूट ले लेते हैं, जो भी आपको ड्राई फ्रूट पसंद हो आप उसे इकट्ठा कर लीजिए। तो यहाँ पे देखिए हमने मखाना, बादाम, किशमिश, काजू और मूंगफली, यहाँ पे दो तीन करी पत्ते भी हमने ले रखी है। तो यहाँ पे जो बादाम है उसको हमने दो दो टुकड़े में कर लिया है, बीच में से काट लिया है, और जो काजू है उसको भी हमने दो भाग में काट लिया है, ताकि ये कटे रहेंगे तो अच्छे रहेंगे। बाकी इसमें कोई भी चीज़ काटने की ज़रूरत नहीं है और सभी जो चीज़ें हैं हमारी इम्यूनिटी को बनाने के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो ये हेल्दी सा ड्राई फ्रूट नमकीन आप ज़रूर से ज़रूर बनाएँ इस दिवाली में। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए एक पैन चढ़ाते हैं गैस पे, गैस को ऑन करते हैं। सबसे पहले हम बिना घी तेल डाले मखाने को रोस्ट कर लेंगे। मखाने को वैसे ही हमें रोस्ट करना है। तो यहाँ पे देखिए मखाना डालने के बाद इसको हम चलाते हुए रोस्ट कर लेंगे। तो पाँच से छः मिनट में जो मखाना है अच्छी तरह से क्रिस्प हो जाएगा। तो यहाँ पे इसे जब हम भून लेते हैं तो इसको एक मखाने को हम चेक करते हैं कि अच्छी तरह से क्रिस्प हुआ है कि नहीं। तो पाँच मिनट बाद हमने चेक किया था, इसको थोड़ी देर हमने हाई फ्लेम पे भी भून रखा था। तो यहाँ पे देखिए एक मखाने को हम उठाते हैं और उठाने के बाद इसको जब हाथ की दो उंगली से हम दाबेंगे तो अच्छी तरह से ये फूट जा रहे हैं, यानी मखाना जो है अच्छी तरह से भुन गया। तो इसको हम नीचे उतार लेते हैं, एक थाली में इसको हम पलट लेते हैं मखाने को। फिर उसी पैन को हम चढ़ाते हैं गैस पे। अब इसमें हम डाल देंगे घी। यहाँ पे हम घी मेल्ट करके रखे थे, तो यहाँ पे दो दो चम्मच हमने घी डाल दिया है। और जैसे घी गर्म हो जाएगा सबसे पहले हम डालेंगे मूंगफली। आप इसे तेल में भी भून सकते हैं या घी में, जो भी आपको पसंद हो, लेकिन घी ज़्यादा बेस्ट है क्योंकि ये सभी चीज़ें जो है हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा सही है, तो आप घी ही डालिए। यहाँ पे देखिए मूंगफली को हम भून लेते हैं चलाते हुए। तो जैसे मूंगफली आधी भून जाएगी तब इसमें जो हमने ड्राई फ्रूट काट करके रखे हैं सारे को हम इकट्ठा डाल देंगे। यहाँ पे बादाम, काजू और किशमिश सभी को इकट्ठा हमने डाल दिया है, इसको भी हमें भून लेना है। तो अब हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल धीमा कर देते हैं और धीमी फ्लेम पे इसे हमने सात से आठ मिनट भूना था। धीमे फ्लेम पे भूनेंगे तो जो ड्राई फ्रूट है इसके अंदर तक क्रिस्पी क्रिस्पनेस आ जाएगा, इसीलिए इसको धीमे फ्लेम पे हमने चला चला करके लगातार भून लिया। इसमें आप अपने आवश्यकता अनुसार और भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं, जो भी आपके पसंद पास हो और जो आपको खाने में पसंद हो। यहाँ पे इतना सारा हमने डाल दिया है और इसे हमने भून लिया है। यहाँ पे देखिए सभी का कलर जैसे ही चेंज हो गया, सात मिनट बाद गैस को हमने बंद कर दिया और इसे नीचे उतार लेते हैं। अभी जो पैन है गर्म ही है, तो इसमें हम डाल देंगे जो करी पत्ता हमने ले रखी है उसको डाल देते हैं। तो यहाँ पे करी पत्ता गर्म जब पैन है तो इसी में अच्छी तरह से ये रोस्ट हो जाएगा। और गैस को फिर हमने थोड़ी देर खोल करके बंद कर दिया और इसे हम ठंडा होने देते हैं। और जैसे ये ठंडा हो जाएगा जो करी पत्ता है इसको हाथ में ले करके हम मसल देंगे तो जो अच्छी तरह से भुना हुआ है वो टूट गया है। अब इसमें कुछ मसाले भी हम डाल देते हैं इसे चटपटा सा बनाने के लिए। तो यहाँ पे भुने हुए जीरा और काली मिर्च का पाउडर हम डाल देते हैं आधा चम्मच। अब इसमें हम डाल देते हैं एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, जिससे इसका कलर बहुत ही अच्छा आएगा तो हल्दी पाउडर ज़रूरी ऐड करें, थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो जाता है। इसमें हम डालते हैं नमक स्वाद अनुसार, मेरे पास सादा नमक है तो मैं सादा ही डाल हूँ, आप इसमें काला नमक डाल सकते हैं या सादा काला नमक दोनों आप डाल सकते हैं। यहाँ आप लास्ट में मैं डाल रही हूँ जलजीरा पाउडर, इससे इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा चटपटा आएगा। आप यहाँ पे चाट मसाला डाल सकते हैं या आमचूर का पाउडर डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हमने जलजीरा पाउडर ही डाल दिया है। और फिर सभी मसाले को हमें हाथ से यहाँ पे मिक्स कर रहे हैं तो ये अच्छी तरह से मिक्स नहीं हो रहा। फिर हमने सोचा कि इसमें एक चम्मच घी और भी हम डालते हैं। यहाँ पे देखिए एक चम्मच घी हमने और भी डाल दिया था, बहुत सूखा सूखा हो गया था। और फिर इसको हमने मसल मसल के, के सभी ड्राई फ्रूट में मसाले को मिक्स कर लिया है। तो लीजिए बन करके बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी ड्राई फ्रूट रोस्टेड नमकीन तैयार है। अब हम इसे कटोरी लेते हैं सूखी, उसमें डाल करके दिखाते हैं। आप इसे एक बार बनाएं और एक महीने तक आप खा सकते हैं। घर में सभी को पसंद आने वाली रेसिपी है, जो कि बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। आयरन, कैल्शियम, प्रोटीन, फाइबर सभी से ये भरपूर है। तो इस दिवाली में आप इसे बना करके ज़रूर से ज़रूर ट्राई करें। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक कटोरे में इसको हमने डाल दिया है और देखने में ही बहुत ही मज़ेदार सी ये नमकीन लग रही है। तो सोचिए खाने में कितना ज़्यादा टेस्टी लगेगा। ड्राई फ्रूट बच्चे हुए बड़े सभी को तो पसंद ही होती है। तो इस तरीके से इस दिवाली पे आप इसे नमकीन।